Hello everyone, welcome back to our channel. आज हम करने वाले हैं NCERT CLass 6 के इंग्लिश के बुक का यूनिट 2, जिसका थीम है फ्रेंडशिप, और इसका चैप्टर नंबर 4 theunlikelybestfriends। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के स्टोरी को। Let's read part 1। Gajraj the elephant live in the best booth of the royal stables. तो जो गजराज है, ये यहाँ पे आप देख सकते हैं पिक्चर में, ये गजराज है और ये है महावत, ये इनकी देखभाल करते हैं। तो स्टोरी में देखते हैं, गजराज जो एलिफेंट है वो रहता है सबसे अच्छे बूथ में। बूथ मीन्स रेक्टेंगुलर स्पेस, यहाँ पे एक अलग स्पेस दिया गया है इनको रहने के लिए, जो है रॉयल स्टेबल में। स्टेबल मतलब हिंदी में कहते हैं अस्तबल। अस्तबल में ज़्यादातर आप सुनते होंगे घोड़ों को रखा जाता है, वैसा नहीं है, जानवरों को रखने के लिए अस्तबल होता है। उसके अंदर जो सबसे अच्छा रूम है वो दिया गया है गजराज को। Stable, living space for animals. The king was fond of Gajraj and he had ordered that the elephant should be well looked after. जो राजा है, किंग जो है, वो बहुत ही ज़्यादा पसंद करता है गजराज को। इस वजह से उसने ऑर्डर दे रखा है कि इस एलिफेंट का बहुत ही अच्छे से देखभाल किया जाए। In spite of royal comforts, Gajraj was sad because he had no friends. इतना सारा कंफर्ट्स होने के बावजूद भी गजराज जो है वो खुश नहीं है, क्योंकि उसका कोई फ्रेंड नहीं है, कोई दोस्त नहीं है। द महावत और एलिफेंट ट्रेनर, महावत को इंग्लिश में एलिफेंट ट्रेनर कहते हैं, हिंदी में महावत कहा जाता है। तो द महावत और elephant trainer was the only one he ever interact with. तो जो एलिफेंट है, गजराज है, उसके पास सिर्फ एक ही व्यक्ति आता है जो है महावत, और इसके अलावा वो और किसी से मिलता जुलता भी नहीं है, इंटरेक्ट भी नहीं करता। Interact with means communicate with, मतलब बातचीत करना या मिलना जुलना। The mahout was kind man who served Gajraj food and gave him a bath in the elephant pond daily. तो जो गजराज है बड़ा ही काइंड मैन है, बहुत ही दयालु व्यक्ति है। वो हर रोज़ गजराज को खाना खिलाता है, साथ ही उसे नहाने के लिए एलिफेंट पॉन्ड में ले जाता है। यहाँ पे एलिफेंट के लिए अलग से पोखर, तालाब बना हुआ है जिसके अंदर उसे नहलाते हैं। He was a good caretaker but not a friend. तो यहाँ पे बोला जा रहा है, गजराज कह रहा है कि जो केयर टेकर है वो बहुत अच्छा है, महावत जो है वो बहुत अच्छा है, बट फ्रेंड नहीं है हमारा। I wish I had a friend I can play with, thought Gajraj. तो गजराज अब सोच रहा है कि काश मेरा कोई एक दोस्त होता जिसके साथ मैं खेल पाता। One late evening a dog strayed into the stable. एक शाम एक कुत्ता अचानक से कहीं से आ जाता है। Strayed into means came by mistake, गलती से स्टेबल के अंदर आ जाता है, स्टेबल के अंदर आ जाता है। Gajraj could see that the visitor was tired and hungry. Gajraj जो है वो देखता है कि जो विजिटर आया है, विजिटर यहाँ पे डॉग को बोला जा रहा है, जो आया वो बहुत ज़्यादा थका हुआ है और भूखा है। He pushed some of the food he was munching towards the dog. तो जो गजराज है जो खुद खाना खा रहा था, मंचिंग मीन्स चेविंग, जो खुद खाना खा रहा था उसके कुछ टुकड़े को या कुछ भाग को उस डॉग की तरफ आगे बढ़ा देता है। The visitor, visitor means dog, the visitor wagged his tail. Visitor means नहीं, यहाँ विजिटर जो है वो डॉग है जो उसके पास आया है बाय मिस्टेक, तो वो अपने पूंछ को हिलाना शुरू कर देता है। वेग्ड मीन्स आप देखते हैं कुत्तों को अगर कुछ खाने को दिया जाए या प्यार, उनसे प्यार किया जाए तो अपना पूंछ हिलाते हैं अपना प्यार दिखाने के लिए। Looked up at the elephant to convey his thanks and then turn his full attention to the food in front of him. तो यहाँ पे जो डॉग है वो पहले तो पूंछ हिलाता है, फिर पूंछ हिलाकर एक तरह से उसे, अ, गजराज को थैंक्स बोलता है। Wag means moved from side to side और कन्वे मीन्स कम्युनिकेट। यहाँ पे कन्वे करता है, कम्युनिकेट करता है कि जो डॉग है वो गजराज को थैंक्स बोलना चाहता है इस फूड के लिए। उसके बाद वो पूरे ध्यान लगाकर फूड पे लगा खाना शुरू कर देता है, फूड को खाना शुरू कर देता है। As soon as he finished eating he fell asleep. जैसे ही वो खाना ख़त्म करता है, वो कुत्ता ऑलरेडी जो डॉग है वो भूखा था और थका हुआ था, तो वो तुरंत सो जाता है। The next morning the mahout found the stray dog in stable. Stray dog means यहाँ पे स्ट्रीट डॉग भी कह सकते हैं, जो बाहर कुत्ते घूमते रहते हैं उन्हें कहा जाता है। तो मॉ-, नेक्स्ट मॉर्निंग में जब महावत आता है अपने एलिफेंट को देखने, गजराज को देखने, तो वो देखता है कि एक स्ट्रे डॉग भी वहाँ पे स्टेबल में है। He did not mind the dog, लेकिन वो उस डॉग को भगाता नहीं, वो उससे ज़्यादा ध्यान नहीं देता। He also notice that Gajraj seem to like the company. और एक तरफ वो नोटिस करता है कि जो गजराज है वो इस कंपनी को बहुत ज़्यादा पसंद कर रहा है। कंपनी को पसंद करना मतलब यहाँ पे जो डॉग है उससे गजराज बहुत ज़्यादा खुश है। So he threw some crumbles to the dog and which the animal accepted wagging his tail. तो गजराज जो महावत है ये देख करके खाने का कुछ टुकड़ा, crumbles means small piece of food, खाने का एक टुकड़ा उस डॉग की तरफ आगे बढ़ा देता है, जिसे देखकर जो डॉग है वो अपने पूंछ को हिलाना शुरू कर देता है और खाने को एक्सेप्ट करता है। When the elephant went out for a bath, the dog accompanied his friend. जब एलिफेंट गजराज अपने नहाने के टाइम पे नहाने के लिए जाते हैं अपने तालाब में, तो जो डॉग है वो भी उसके साथ हो लेता है। अकम्पनीड वेंट विथ समवन, मतलब यहाँ जो गजराज जाएगा उसके साथ डॉग भी उसके साथ चला जाएगा। ठीक है, यहाँ पे फ्रेंड बोला गया है, मतलब अब जो गजराज है और जो डॉग है, स्ट्रे डॉग है, ये दोनों अब दोस्त हो चुके हैं। Plunging into the water, the elephant gave himself a shower using his long trunk.
As the dog washed, उसके बाद जो गजराज है वो सीधा पानी के अंदर डुबकी लगाते हैं, jumping in, plunging means jumping in, उसके अंदर चले जाना। The elephant gave himself a shower using his long trunk. उसके बाद अपने लॉन्ग ट्रंक को, लॉन्ग ट्रंक मतलब उनका जो सूंड होता है, लॉन्ग नोज, उसमें पानी भर करके खुद के ऊपर पानी डालता है और ये सब बैठ कर डॉग उसे देख रहा होता है। The elephant took a trunk full of water and playfully splashed the water on his friend. उसके बाद जो गजराज है वो अपने सूंड में ढेर सारा पानी भर लेता है, ट्रंक फुल वाटर, और उसके बाद उस पानी को अपने दोस्त, अपने डॉग जो है उसके ऊपर डाल देता है। The dog yelped for his for he hated taking shower. अब जो डॉग है वो येल्ड करना शुरू कर देता है। येल्प मीन्स क्राइड, चिल्लाना शुरू कर देता है क्योंकि उसे नहाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। द महावत लाफ्ट, और ये देख के महावत वहाँ पे बैठकर हंस रहा होता है। On their way home the elephant picked up the dog with his trunk and placed him on his back. जब वो वापस वहाँ से अपने घर के तरफ आ रहे होते हैं, मतलब फिर से स्टेबल के अंदर जब आ रहे होते हैं, तो एलिफेंट जो है, गजराज जो है, उसे डॉग को अपने ट्रंक से पकड़कर अपने पीठ के ऊपर बिठा लेता है। The dog was delighted to get a ride, और जो डॉग है बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है, हैप्पी हो जाता है क्योंकि उसे एक राइड मिली, मतलब उसे चढ़ा के ले जाया जा रहा है। A farmer passing by saw the dog, एक फार्मर वहाँ से गुजर रहा होता है, वो उस डॉग को देखता है और ज़ोर से चिल्ला के कहता है बंटी ही यल। यहाँ पे आपका जो बंटी है ये है स्ट्रे डॉग, मतलब डॉग का नाम है बंटी और हमारे एलिफेंट का नाम है गजराज। तो यहाँ पे जो फार्मर है उसी का ये डॉग है, इसलिए वो उसे देखता है और चिल्लाता है Bunty. The dog ran to him, जब डॉग अपने फार्मर दोस्त को देखता है, फार्मर मालिक को देखता है, तो दौड़कर उसके पास चला जाता है। The farmer hugged the dog and tell the mahout that he was looking for his dog ever since he disappeared from his house. तो यहाँ पे जो फार्मर है वो महावत को बताता है कि ये जो डॉग है वो मेरा है और ये कई दिनों से मेरे घर से गायब है। डिसअपेयर्ड मीन्स यहाँ पे वाज नॉट सीन और हग्ड यहाँ पे मीन्स हेल्ड क्लोजली, बहुत ज़ोर से गले लगाना। He was glad he found him now. अब जो किसान है, फार्मर है, वो बहुत खुश है कि उसे बंटी वापस मिल गया। The mahout had no objection to the farmer taking the dog home. तो महावत जो है उसे कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं है, वो अपने डॉग को, अपने बंटी को वापस घर ले जा सकता है। The farmer tossed a rope round the neck of dog saying come Bunty let's go home. तो यहाँ पे जो फार्मर है वो अपने साथ एक रस्सी भी रखा है, उसे बंटी के गले में, डॉग के गले में बांध देता है और उसके बाद बंटी से, डॉग से कहता है कि चलो हम लोग वापस घर चलते हैं। यहाँ पे एंड होता है पार्ट वन का। अब हम चलेंगे पार्ट टू के तरफ।
Part two. Only when the farmer pulled the rope did the dog realise that he was being taken away from his friend. उसके बाद जब फार्मर उस रस्सी को, रोप को खींचता है उसे ले जाने के लिए, तब डॉग को रियलाइज़ होता है। रियलाइज़ मतलब अंडरस्टैंड, वो समझ पाता है कि उसे उसके दोस्त से, दोस्त के साथ से अलग किया जा रहा है, दोनों को अलग किया जा रहा था। ही येल्प्ड, एक तरफ डॉग जो है वो येल्प करता है, येल्प मतलब रोना, क्राई करना। द एलिफेंट विंच, और जो एलिफेंट है वो भी विंच करता है। Wince shrunk back in pain और डिस्ट्रेस, एक तरह से उसे बहुत ज़्यादा बेचैनी होती है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है कि जो एलिफेंट है, गजराज है, उसको उसके दोस्त से अलग किया जा रहा है। But neither the farmer nor the mahout noticed, तो यहाँ पे ना ही फार्मर डॉग को देख पाता है, देख पाता है, ना उसके दुख को देख पाता है, ना ही महावत अपने एलिफेंट या अपने गजराज के दुख को देख पाता है। And the two friend were in tears, और दोनों दोस्त अपने अपने आंसुओं में डूबे हुए होते हैं। The next day at lunch time the mahout served Gajraj his favourite food. Next day जब लंच टाइम होता है तो महावत गजराज को उसका सबसे प्यारा फूड ला कर देते हैं जो उसे बहुत पसंद है। When the mahout came back after finishing his other chores, he was surprised to see that the food had remained untouched. Chores means यहाँ पे डेली ड्यूटीज़, घर के कुछ काम होते हैं या रोज़ के जो काम होते हैं उसे चोर्स कहते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे जब गजराज को वो खाना दे देता है उसके बाद वो बाकी जो काम होते हैं उसे करने चला जाता है। जब वो सारे काम फिनिश करके वापस आता है तो देखता है, सरप्राइज हो जाता है कि गजराज ने खाना अभी तक नहीं खाया, ना ही उसे छुआ तक भी। Why Gajraj, are not you hungry? He asked concern. Concern मतलब थोड़ा परेशान होना। तो यहाँ पे महावत गजराज से पूछता है, बोलता है क्या तुम आज भूखे नहीं हो, क्या हुआ तुम्हें? The elephant did not react. Elephant उसकी बात पे कोई रिएक्ट नहीं करता है। He may have slight indigestion. यहाँ पे महावत जो है उसे लगता है कि शायद उसका जो एलिफेंट है गजराज जो है उसका शायद पेट खराब होगा। इनडाइजेशन अपसेट स्टमक, पेट का खराब होना। Let me not force him to eat thought the mahout. तो महावत वहाँ सोचता है कि मुझे ज़्यादा जोर नहीं देना चाहिए, शायद पेट खराब हो तो इससे और ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी, तो उसे छोड़ देता है। That night too Gajraj did not touch his food nor the next day. उसके बाद जब रात होती है तो फिर से खाना दिया जाता है, बट गजराज खाना नहीं खाता, ना ही दूसरे दिन खाना खाता है, मतलब कि वो पूरा खाना बंद कर चुका है। Now the mahout was worried. अब जो महावत है वो बड़ा परेशान है क्योंकि किंग ने कहा था कि ये जो हाथी है, जो गजराज है, वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और इसका अच्छे से ख्याल रखना। और जो महावत यहाँ पे देख पा रहा है कि गजराज अब खाना बिल्कुल भी नहीं खा रहा है। He ran his hand on Gajraj tummy and felt there was nothing wrong. उसके बाद जो महावत है वो गजराज के पेट को छूता है, टमी स्टमक पेट को छूता है और पाता है कि उसके पेट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। Why was he not eating then? तो फिर जब प्रॉब्लम नहीं है पेट में तो वो खाना क्यों नहीं खा रहा? Is he missing his friend? अब यहाँ पे जो महावत है उसके माइंड में आता है कि क्या वो अपने दोस्त को याद कर रहा है, that dog.
The mahout wondered, महावत अब ये सोच में पड़ा है कि शायद, शायद जो गजराज है वो अपने दोस्त बंटी को याद कर रहा है। Meanwhile at the farmer's house the dog had also not touched his food ever since he brought home. दूसरे तरफ यहाँ फार्मर के घर पे जो बंटी है, जो डॉग है, वो आने के बाद यहाँ पे खाने को नहीं छू रहा है। जब से वो अपने दोस्त से अलग हुआ है और वापस घर आया है तब से उसने खाना पीना छोड़ दिया है। Are you missing your friend? यहाँ पे जो फार्मर है वो अपने डॉग बंटी से पूछता है, क्या तुम अपने दोस्त को याद कर रहे हो? Asked the farmer remembering the happy look on Bunty's face while sitting on the elephant's back. तो उसे याद है फार्मर को, जब वो फर्स्ट टाइम बंटी को देखा तो बंटी एलिफेंट के बैक के ऊपर बैठा हुआ था, पीठ के ऊपर बैठा था और बहुत ही ज़्यादा खुश था। लेकिन जब से वो, वो दोनों अलग हुए हैं, जब से बंटी वापस घर आया है, तब से वो बहुत ज़्यादा सैड है। इस वजह से जो फार्मर उसे समझ में आया कि शायद वो उसे मिस कर रहा है। I can not see you hungry, said the farmer, if you miss your friend so much go to him. तो यहाँ पे फार्मर कहता है कि मैं तुम्हें भूखा नहीं देख सकता, अगर तुम बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हो अपने दोस्त को तो तुम उसके पास चले जाओ। The farmer remove the rope with which he had tied the dog. उसके बाद फार्मर जो जिस रस्सी से डॉग को बांध के रखा था उस रस्सी को खोल देता है। The dog though weak, dog जो है वो खाना नहीं खा रहा था, इस वजह से बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुका था। इसके बावजूद स्प्रेंग टू हिज फीट, और उछल करके अपने फार्मर के पैरों में चला जाता है। स्प्रेंग मीन्स जंप करना। He licked the farmer's hand once and then ran. उसके बाद उसने फार्मर के हैंड को लिक किया थैंक यू बोलने के लिए और फिर वहाँ से भागना शुरू करता है। He stopped only when he arrived at the stable, और वो तब तक भागता रहता है जब तक कि वो स्टेबल या स्टेबल नहीं पहुँच जाता। The elephant pick up the dog with his trunk and gave him a joyous swing. जैसे ही एलिफेंट गजराज डॉग को देखता है, बंटी को देखता है, वैसे ही उसे अपने सूंड से पकड़ लेता है और उसे चारों तरफ घुमाना शुरू कर देता है। Joyous swing, happy and swing means move side to side और बैक और फोर्थ, मतलब चारों तरफ घुमाना शुरू कर देता है। द महावत वाज रिलीव्ड, महावत ये देख करके बहुत ज़्यादा रिलीफ होता है, थैंकफुल होता है कि चलो प्रॉब्लम सॉल्व हुई। He quickly brought the food, both of you eat first he said. उसके बाद महावत जाके तुरंत खाना ले आता है और उन दोनों से कहता है कि पहले तुम दोनों खाना खा लो। By then the farmer who had followed the dog join him. उसके पीछे जो फार्मर था वो पीछा करता हुआ चला आया था स्टेबल के अंदर, जहां वो डॉग को और एलिफेंट को और महावत को देखता है। The two of them watch with satisfaction the two friend eating food. जब वो दोनों वहाँ पहुँचते हैं, मतलब कि पहले बंटी डॉग आता है, उसके बाद उसके पीछे उसका फार्मर आता है, तो वो देखते हैं कि दोनों फ्रेंड मिल करके, मतलब गजराज और बंटी मिल करके खाना खा रहे हैं। Satisfaction means happiness.
It's not only Gajraj who found a friend, said the Mahout hugging the farmer, I have also found one. यहाँ पे जो महावत है वो कहते हैं कि सिर्फ गजराज को ही एक दोस्त नहीं मिला है, बल्कि यहाँ पे मुझे भी एक दोस्त मिला है। और ये बोलते हुए जो महावत है वो फार्मर को अपने गले से लगा लेता है और यहाँ पे स्टोरी समाप्त होती है। ये स्टोरी लिखी है सुब्बा रॉय ने और ये स्टोरी ली गई है kathakids.com से। तो अगर आपको इस चैप्टर के एक्सरसाइज के क्वेश्चन आंसर चाहिए वीडियो फॉर्म में तो आप इस वीडियो के comment में comment ज़रूर करें और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.